हेलो दियर स्टूडेंट्स असी नावल मडी दा दीवा कांड दो दा सार कर रेसी अति हुण मैं इस सार नू अग्गे कंटीन्यू करनतों पहला तहानू इस सार दे पहले हिसे बरे संखेप विच दसांगी कांड दो दे अराम विच जगसी जोकी नंदी दा पुत्तर है तरम सिंग दे कर बल्द लेन जानदा है ते जद बल्द लेके तरम सिंग दे कर तो निकल दा है तर रस्ते विच उस्ते मान विच तरम सिंग दे पुत्तर पंते दे खर्मे सुबादा ख्याल होंदा है एस तरह सोच दे सोच दे ओहो खेत पहुंच चन्दा है ओथे पहुंच के ओहो अपने पुराने दिनानू याद करदा है कि तरम सिंग दे पयो ते उसते पयो ठोले दी बड़ी गुरी सांच सी जिसनू सारा पिंट जानता सी इस सांच जे तहत उहो दो में अपने अपने पिता दे कहे होए बोलानू उगा रहे सनू उन बेटा सी सारनू कंटीनियू करांगे इन सोच्चा विच प्याजक सीर बलदानू वट ते खड़ा करके ताली कोल चला जानदा है ते अपने खीसे विच्चों चोला दे कुझ दाने ते गोर्दी रोडी काड़ के ताली दे हेठा बनी अपने पियो दी थोले दी मडी नू मत्था टेक रहे ते फिर पहली वोनी शुरू कर दिन्दा है उस समय उसनू अपने पियो थोले दी गल याद ओंदी है कि उसने कदे भी इस खेत दे दाने मंडी नहीं वेचे सान ते जे किते नंदी दाने वेचन लई आख दी भी सी ता उसमे ठोला उसनू इह कहके चोप करा दिन्दा सी कि कमली ये कदे किसे पाग गामालिया ने दोदबोत भी वेचे है एस लई जगसीर ने मी अपने पियो दी एह रीत तुटन ना दिखती ते कदे भी इस खेत दान मंडी नहीं वेचे सी उन बेटा जदो जगसीर सोच्चा मीच डूब्या हुंदा है वो बल्दा नू वाटते खड़ा कर दिन्दा है ते अपने जे विचो चोडान दे कोज दाने गोर्दी रोडी काड़ के टाली दे हेठा अपने पियो दी मडी नू मथा टेक दा है ते फिर जदो पहली गोनी शुरू कर दिन्दा है तो उसनों अपने पिता दी गल याद होंदी है कि उसने कदे वी एस पहली दी जड़ी कनक सी कदे वी उसने मंडी नहीं सुटी सी ते एसे तरही उहो अपने पिता वांग वी एह रीत तुटन ही सी दिन्दा हुन जगसीर ने सूरज चरन तक दो क्यारे वाले सन फिर अचानक उसी नजर पेंड़ वाले रावल पहुंझा दी है ते ओहो डंगोरी मार दी बड़ी काली काली तुरी उंदी नंदी नू वेखदा है ज़न नंदी खेत अपड़ दी है ता ओहो वेण पोने शुरू काल दी है उस समेच जगसीर पहला ता कुझी चीर बैठा रेंदा है पर फिर नंदी दे वेण पौन कानुस ता मानमी बेकाभू हो जानदा है ठीक होन उनने बेटा दो क्यारे वाले होन दे हन ते अचान उसी नजर जड़ी है अपनी मान नंदी दे पहन दी है जो की उननों रोटी देना होन दी है ओह जद खेत पहुँच दी है ते आंदियां ही वेण पोने शुरू काल दें दी है ते जगसीर पहलना ता उसी पर बाद विक की उसता अपना मी मान खराब हो जानता है पाब के ओब भी दुखी होंता है एस तरह जोदों रो पिट के नंदी दा मन होड़ा हो जानदा है एस तरह जोदों हो वैन पाके रोंदी है पिट दी है तो उस दा मन थोड़ा हलका जया हो जानदा है उस पोने दे विचों एक मिठी रोटी उत्ते मोठ को चोलतार के जक सीर दे प्योदी मड़ी उत्ते तार दिन दी है ते नाल ही एक रोटी अद्धी अद्धी करके बलदानू चार दिन दी है ते फिर बची उयां तेन रोटी उत्ते चोलतार के जक सीर नो खान लए दिन दी है उन्वेकों पांच रोटी लैकी आई सी जिस विचों ने एक रोटी ते मिठी रोटी उत्ते चोलतार के आपने पति दी मड़ी ते राख दिन दी है पर जगसीर दा मान परया होन करके उह मुश्कल नाल अद्धी रोटी ही खानदा है जिस करके उसको पोखनी अद्धी रोटी ही खानदा है जिक है ते बाकी रोटी या नंदी मल ताली दे मोड़ नाल साम के पेंड़नों मोड़ जानदी है ते ओधी रोटी खानदा है ते बाकी बची रोटी जड़ी उनदी है ओँ मोड़ दे नाल साम के चली जानदी है उद्धर जगसीर हालमों ले बेशक बल्दानू ललकारा मारदा है पर हुन वाप उस दियां लत्ता नहीं तोर दियां ते ना ही काहल नाल उसकोलों पैर पुटिया जानता है ये इस तरह जगसीर हालमों दे होए जदो निगा उता करदा है पहला ता उसनों नंदी तुरी जान्दी देशती है पर फिर अलोप हो जान्दी है उन बेटा जद नंदी उस दी रोटी टाली दे मोरना सामके चली जान्दी है ते ओ बेशक हालमों देले बल्दानू ललकारा म पर आप उस तो चीहीं मत नहीं उन्दी कि ओ काम का सके तो ना ही उसको प्यार पुट्टिया जान्दा है एस तन जिकसीर जदो हालमों देख देख देहें कि उसनी मा चली गई है तब पहला तो उन्नों थूरी जान्दी नजर आउंदी है पर फिर होली होली अलोप हो जान् यहां ते एस नूं असी अपनिया कापियां ते सुन्दर लिखाई विच लिखना है ते नाल ही बेटा इस नूं तुसी रिवाइज भी करना है तेल देम गोड़ बाई